धमपत गाथा नमबर 46-46 मारीची कम ठानिक इस्थिवर मारीचिक कम ठानिक इस्थिवर यानि कि उस भिक्कू का नाम है जिसके उपर ये कथा पड़ी हुई है कथा सावित्ती की है सावित्ती में एक वार एक भिक्कू भगवान बुद्ध से सारी साधना विपस्ना सीखने के बाद में एक एकांत रास्ते में चला गया जहां उसकी साधना विपस्ना में ज़्यादा परिशन नाए और वो अपनी साधना विपस्ना में निरंतर लगाता प्रगति करता रहे और कोई बाता उसको पन ना हो मगर जब वो वहाँ जाके बैठा तो उसका ध्यान नहीं लगा उसका मन बला चंचल हो गया अस्थर मन हो गया इन बिलेंस हो गया डिश्टर्ड हो गया तो जब ज़ादा देर हो गयी और बहुत परशान हो गया वो तो वो बापिस भगवान बुद्ध के पास में समस्या का हल जानने के लिए बापिस वहां से चलने लगा रास्ते में जो अचिरवती गंगा है वो पड़ी अचिरवती गंगा मतलब जितनी भी रिवर होती थी उस समय उनको पाली भासा में गंगा बोलते हैं नाम उसका अचिर वति था, अचिर का मतलब है जो चिर तक नार है, यानि कि 24 गंटे और 12 महिने ना बहती हो, जो चिर होती है चिर का मतलब है हमेशा बहने वाली और अचिर का मतलब है बढ़सा वाली रिवर जिसमें बारिस होगी तो पानी आएगा, अगर बारिस नहीं होगी तो पानी नहीं आएगा तो अचिर थी वो यानि अचिर वती जो गंगा थी जब वहाँ पहुँचा तो उस समय उसमें पानी था तो वो देखता है कि पानी में जो फैनू है फैनू माने फैन फैन का मतलब होता है बुल-बुले यानि बबल जो जाग बनते हैं यानि पानी में लगातार पानी के बुलबुले जाग और फैन बन रहे हैं और जितनी तेजी से वो बन रहे हैं उतनी तेजी से वो नश्ट भी हो रहे हैं लगातार पानी गिर रहा है जाग बन रहे हैं बुलबुले बन रहे हैं और वो लगातार लगातार खतम भी होते जा रहे हैं, इसको बड़े ध्यान से देखता है, ये बात उसे कुछ तम्माल किसी लगती है, उसके बाद वो वहाँ से आगे पढ़ता है, आगे पढ़ने के बाद वो देखता है, कि ताफित वो चलने के बाद में उसको प्यास लगन तो परते समय वो ऐसा रूप बदलती है जब उससे परिवर्टित होती है तो ऐसा लगता है जिसे पानी की तरंगे वहाँ पर हैं या पानी हिल रहा है इसको पाली भासा के अंदर मरीची बोलते हैं यानि जहां जो सूरे का प्रकास है सूरे के प्रकास में जो परावर्टित क पाली के लगी किसामने आगे बढ़ता है तो यहां उसे पानी नहीं मिलता, फिर थोड़ा आगे जाके लगता है, कि जैसे यहाँ पानी है पानी उसे वहाँ भी नहीं नहीं मिलता तो ये मारिची जी का जो धम था ये उसने देखा बड़े ध्यान से इसको जाना फिर वो थोड़ा आगे बड़ा उसने देखा एक पेड़ के अंदर बड़े सारे फूल हैं जो पूरी तरह से फूले हुए हैं यानि खिले हुए हैं और उसने वो फूलों को ध्यान से देखा कि उसमें कुछ फूल पिछबु रहे हैं मुर्जा भी रहे हैं और ये सारी बाते करता हुगा भगवान भुद्द के पास में पहुँच गया पहुँचने के बाद उसने अपनी सारी बातें बताई बताने के बाद में उसने अपने रास्ते का experience भी बताया कि मैंने पानी के बुलबुले देखे, मैंने वहाँ पर जो मारिची है, मारिची का धंब भी देखा और मैंने वहाँ पर फूल उद्वी देखे जो बड़े अच्छे फूले थे जो मुझे अपनी तरफ आकरशित कर रहे थे और मैं उनकी तरफ खिचा हुआ चला गया फूलों को देखने के लिए ये बात जब उसने भगवान बुद्ध को बताई तो भगवान बुद्ध ने ये गाथा कही भगवान बुद्ध की एक बड़े कमाल की बात है कि वो सभी को एक ही बात समझाते थे कि जीवन कैसे काम करता है मिर्टु कैसे काम करती है मगर फूरे 45 साल में उन्होंने दस्यों हजार तरीके से सभी आदमियों को बड़े प्राकर्तिक रूप से जो धारण हैं जो उपमाएं हैं जो एक्जामपिल हैं जो एक्ष्पेसन हैं जो उनका सिस्य था जो वो देखके आया उसी को उन्होंने उपमा में बदल दिया और तब ये गाथा कही गाथा इस प्रिकार है फैनूपमन काया निमंग विदित्वा मरीची धंवन अभी संभू धानो फैनूपमन काया निमंग विदित्वा फैनूपमन एक सब्बे ये इसको फैनूपमन बोलते हैं वैसे फैनूपमन का मतलब है कि जाग और जो बुलबुले आ रहे हैं जो फैन आ रहे हैं पाली में फैन बोलते हैं आज भी पंजाब के अंदर कहते हैं इसमें बड़ी सारे फैन बन गए यह बड़ी सारा जो पानी इसमें फैन आ गए या जो कप्ड़े दोते हैं कहते हैं इसमें फैन हो है और फैना करके जाग बनाने का एक पाउडर भी आता है जो कहते हैं फैना के नाम चाहता है जो बरतन दोने का और कप्ड़ दोने का पौडर है जिसमें जहाग होते हैं वो शी सक्ड बना हुआ है पाली कर सकते हैं तो फैणो की उपमा देते हैं कहते हैं कि फैणो उपमां काया मिमंग विधितवा काया मिमंग का मतलब है कि ममंग माने अपनी और काया माने शरीर अपने सरीर को विधित्वा माने जानो ऐसा जानो जानकर कैसे जैसे पानी के बुलबुले है यानि कि ये सरीर आपका कुछ समय तक रहेगा जैसे पानी का बुलबुला कुछ सेकिंट तक रहता है ऐसे ही दुनिया के इंदर ये सरीर कुछ समय तक रहेगा, ऐसा जानके समझो इस सरीर को मरीची धंबंग अभी संभू धानो मरीची धंबंग, यानि मरीची का धंब समझो मरीची का धंब क्या है? मरीची का धम ये है कि आपको बार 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 ये भरम होता है कि पानी है जबकि पानी नहीं है ये मरीची का धम में इसको समझो कि सब दुनिया में ऐसा ही लगता है कि व्यक्ति को हमारा जीवन हमेसा रहेगा रहेगा या हम अपने जीवन को पूरी तरह स्रुक्षित समझते हैं जब कि जब वहां पहुंचते हैं तो पता चलता है कि ये जूट है यानि कि जो हम समझते हैं कि जीवन सकते है, सरीर सकते है, परम सकते है ये तो सकते नहीं है ये नश्ट होगा और ये धीर-धीरे खतम भी हो रहा है ये अनिच है, अनित है ऐसा जानो जैसे जो प्रकासी क्रिणे आपका विफार करती है, लगता है कि पानी है वस्तुवाँ पानी नहीं होता अभी संबूधानो अभी संबूधाने मनलब पूरी तरह से इसको जानो फिर वो कहते है छेतवाँ मारस से पुप्फु कानी छेतवाँ, आपने एक सब्द सुना होगा इसको छेत दे, इसके गाल छेत दे या उसने मुझे छेत दिया, या उसको छेत किया ये जो छेतना होता है, यानि कि इसको मार किया, इसको पीट किया, इसको काट किया ये पाली का सब्ध है पाली में छेतवान का मतलब है छेतमाने काट कर यानि कि काटना, खतम करना तो आज भी कहते हैं जैसे प्याज को छेत दे या जो लेसने उसको छेत दे यह चेतना सद आज भी चलता है यह वही पुड़ाना पाली का सद है चेतवान मारस्ये, पैपँफ़ कानी मारस्ये का मतलब है मार के लिए और पैपँफ़ कानी का मतलब है कि जैसे फूल अपनी तरफ खीच रहा है रास्ते में जब वो जा रहा था ऐसे ही मार जो है वो छेतने के लिए मारने के लिए अपनी तरफ खीचती है आकरशित करती है यानि कि ये जो पिरपंच है जीवन में ये सारा का सारा आपको जितने राग और जो द्वेस हैं ये फूल की तरह है, जैसे फूल आकरसित होता है और वो अपने तरफ खीचता है, ऐसे ही ये मार का फूल है, रागोड बेस, इसमें जब आप फस जाते हो और इसकी चमक धमक देखते हो, तो आप इसकी तरफ खीचे चले जाते हो, जैसे शराब की चमक है, शराब में आपने देखा होगा कि बोतल इतनी ग्लैमरस अतनी बड़िया बनाई जाती है, उसके एफटाइजमेंट में एक सुन्दा नारी दिखाई जाती है, खोब बड़े रंग बरंगे चीज़े दिखाई जाती है, सिग्रेट के एड आते हैं, या जो वासनाइक चीज़े हैं, उनके आक्रित कर रही हैं, ये मार के एजेंट हैं, ये दुखों की एजेंट हैं, आपको दुख देंगे, इसलिए ये खीचते हैं, तो जैसे मारने के लिए, छेतने के लिए, मार फूल की तरह आक्रित करती है, एदसनंग मच्चू राजस से गच्छे, एदसनंग मतलब है कि दर जो गच्छती होता है उससे गच्छे है यानि कि इसका पाश्टेंस है यानि कि आप उसको नहीं दिखाई देने चाहिए मिर्टू राजा से यानि कि जो मिर्टू है जो मार है उसके हाथ आप नहीं चड़ने चाहिए उसको दिखाई भी नहीं देने चाहिए इसका मतलब है कि आप उसकी किसी भी चीज में नहीं फसने चाहिए ना उसके फूल में फसने चाहिए जो उसको आक्षित करता है ना उसका राग में ना उसके दूयस में आप खिचने नहीं चाहिए फसने नहीं चाहिए ये इसका सिंपल सा साधन है सिंपल सा इसको पताया हुआ है अगर आप इसको हिंदी में कहें या आसानी समझाए तो इस प्रिकार है कि जैसे अपने सरीर को इस तरह से जानो जैसे बुल बुले हैं और अपने जितना भी जो धम है पानी का वो मारशी की तरह है धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में convert करके आगे बढ़नी चाहिए या print में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी part को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप youtube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उनी की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ वितना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद धामं शरनं गच्छामे संधं शरनं गच्छामे संधं शरनं गच्छामे संधं शरनं गच्छामे संधं शरनं गच्छामे